Karnataka में एक तरफ सियासी तूफान आ चुका है और दूसरी तरफ इसी बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूर्व प्रधानमंत्री और JDS के प्रमुख HD Deve Gowda को फोन किया है। आखिर फोन पर क्या बातचीत हुई, प्रधानमंत्री ने Deve Gowda को क्यों फोन किया, आप यही सोच रहे होंगे। तो चलिए हम ये भी बता देते हैं। दरअसल Deve Gowda का आज जन्मदिन है और उन्हें जन्मदिन की बधाई देने के लिए, उनकी सेहत और लंबी उम्र की कामना के लिए प्रधानमंत्री ने उन्हें फोन किया था। आपको ये भी बता दें कि Deve Gowda इस वक्त अपने जन्मदिन के मौके पर दर्शन के लिए तिरुपति बालाजी मंदिर गए हुए हैं, जबकि Karnataka में bjp और JDS के बीच सत्ता किसे हासिल होगा इसकी लड़ाई चल रही है। इन सब के बीच PM Modi के Deve Gowda को फोन करने पर राजनीतिक अटकलें भी तेज हो गई। जाहिर सी बात है, जो इस वक्त गहमा-गहमी मची हुई है और प्रधानमंत्री इसी बीच फोन करते हैं तो लोग सवाल पूछेंगे या कयास लगाए जाएंगे। Karnataka चुनाव के दौरान भी narendra modi ने Deve Gowda की तारीफ की थी और खुले मंच से तारीफ की थी। Deve Gowda ने भी narendra modi की शान में कसीदे पढ़ दिए थे। एक के बाद एक, पहले प्रधानमंत्री फिर Deve Gowda तारीफ कर रहे थे एक दूसरे की, जिसके बाद दोनों के बीच नजदीकियों को लेकर काफी चर्चा भी हो रही थी। और कहा यह भी गया कि अगर किंग मेकर की भूमिका में JDS आएगा तो शायद bjp के साथ वो सरकार बना सकता है। लेकिन congress और JDS ने आपस में हाथ मिला लिया जैसे ही नतीजे आए उसके बाद। वैसे आपको ये भी बता दें कि Yedyurappa तो अब शपथ ले चुके हैं और उन्हें जल्द ही बहुमत भी साबित करना है। सिर्फ 24 घंटे से भी कम का वक्त रह गया है, लेकिन अब मुश्किल घड़ी है bjp के सामने। आपको ये भी बता दें कि Deve Gowda ने आज 85 साल की उम्र पूरी कर ली है। 18 मई 1933 को Karnataka के हासन जिले के होल नरसीपुर में उनका जन्म हुआ था, हरदनहल्ली गांव में। 20 साल की उम्र में ही Deve Gowda राजनीति में आ गए। उन्नीस सौ चौरानवे में वो Karnataka के मुख्यमंत्री बने। दो साल बाद उन्हें संयुक्त मोर्चा की सरकार में देश के प्रधानमंत्री बनने का मौका मिला। उन्होंने अपनी राजनीति की शुरुआत हालांकि congress से की थी। साल उन्नीस सौ तिरपन तिरपन वो वक्त था, लेकिन उन्नीस सौ बासठ में उन्होंने पार्टी छोड़ दी थी। इसी साल निर्दलीय के रूप में वो चुनाव मैदान में उतरे। होल नरसीपुर सीट से वो विधायक भी बन गए। उन्नीस सौ सड़सठ, बहत्तर, छिहत्तर और बयासी में लगातार चार बार वो विधायक चुने जाते रहे। जब आपातकाल का दौर आया, इस दौरान 18 महीने Deve Gowda ने जेल भी काटी। जनता पार्टी के साथ वो जुड़े थे। Karnataka में जनता पार्टी की सरकार में लोक निर्माण और सिंचाई मंत्री भी रह चुके हैं। उन्नीस सौ नवासी में उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। इसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में वो हासन संसदीय क्षेत्र से संसद के लिए निर्वाचित हुए थे और दो बार जनता दल के नेता भी बने थे।